हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को यूपी बोर्ड के द्वारा वायरल किया गया प्रश्न आज आप सभी को हल कराने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज हम ऊंचाई दूरी से संबंधित जो इम्पोर्टेंट सवाल है, जो आपके बोर्ड के एग्जाम में छः नंबर का आने वाला है, उस प्रश्न को आज हल कराएँगे। ये प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए। फ्रेंड्स, यदि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में गणित के पेपर में सत्तर में सत्तर लाना चाहते हैं तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें। आपको उन्हीं प्रश्नों को केवल हल कराते हैं जो आपके 2024 बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने यह सवाल है कि एक बहुमंजिली भवन के शिखर से देखने पर एक आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के अवनमन कोण क्रमशः तीस अंश और पैंतालीस अंश है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई और दो भवनों के बीच की दूरी ज्ञात करना है। ठीक है, देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे एक बहुमंजिली भवन है, एक ऊंचा भवन है। तो आप पहले क्या कीजिएगा कि जो बहुमंजिली भवन है ये थोड़ा सा बड़ा बनाइएगा। देखिए बना लीजिएगा इस प्रकार से। उससे जो छोटा भवन है देखिए क्या करेंगे, इसे छोटा बनाएंगे थोड़ा सा हल्का सा, देखिए बना लीजिए ऐसे। ठीक है, अब फ्रेंड्स जैसे कर रहा है आपको हल करते चलते देखिए आठ मीटर ऊंचे भवन के शिखर और तल के, यानी देखिए जो छोटा वाला भवन है आठ मीटर का है, कितना मीटर का है, आठ मीटर। ठीक है, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी ऊंचाई कितना है, आठ मीटर है। ठीक है, ये आठ मीटर है। अब कह रहा है कि जो ये ऊंचा भवन यहाँ से इसके शिखर और इसके तल का अवनमन कोण तीस और, और पैंतालीस अंश क्रम से दिया है, तो इसको आप क्या कीजिएगा, स्केल से इस प्रकार से मिला लीजिएगा। ठीक है, इन दोनों का आपस में क्या कीजिएगा, इस प्रकार से मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद अब क्या करना है कि इसके आधार को आपस में मिला लीजिएगा इस प्रकार से, इसके आधार को भी मिला लीजिएगा। ठीक है, मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि इसका क्रम से नाम देना है आपको। देखिए यहाँ पे ए बी सी डी और ई दे दीजिएगा। अब यहाँ पे कह रहा है अवनमन कोण तीस अंश है ना, यहाँ से अवनमन कोण के लिए देखिए इस प्रकार से इसके समांतर आधार के समांतर एक रेखा खींच लीजिएगा, इसको इससे मिलाएगा तीस अंश का कोण बनेगा, और इसको इस वाली रेखा से मिला लीजिएगा जो यहाँ पे पैंतालीस अंश का कोण आपका बन जाएगा। ठीक है, देखिए तीस अंश का जब यहाँ पे कोण बनेगा तो यहाँ पे तीस अंश का ही कोण बनता है, एकांतर कोण के नियम से ऐसा होता है। ठीक है, जब पैंतालीस अंश का यहाँ पे है तो पैंतालीस अंश का कोण यहाँ पे बनेगा। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जब ये आठ मीटर का है तो ये आपस में समांतर होते हैं, ये भी आपका आठ ही मीटर का होगा, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक दूरी कितना है आपका, आठ मीटर है। ठीक है, और ये जो शेष दूरी आपका बच रहा है तो इसे आप क्या मान लेंगे, स्मॉल एच मान लेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक क्या करेंगे, स्मॉल एच मान लेंगे। ठीक है, अब देखिए जो भवन की ये जो बहुमंजिली भवन ये है, इसकी पूरी टोटल ऊंचाई यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा, तो ये टोटल ऊंची देखा ऊंचाई दिखाइए, देखिए तो एच ये है आपका और इसमें आठ जोड़ लेंगे, ये इतना मीटर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो जितना चीज़, और देखिए दो भवनों के बीच की दूरी भी पूछ रहे थे, दो भवन के बीच की दूरी क्या है, इसको यक्स मान लेंगे। जब ये यक्स है तो इसे भी आप यक्स मान लेंगे, इसलिए कि जब दो समांतर रेखाएं होती है आपस में बराबर होता है, ठीक है। इतना चीज़ समझ में आ गया होगा चित्र। यदि आपको ये चित्र समझ में आ गया होगा तो आसानी से आप सवाल को लगा सकते हैं। चलिए अब सवाल को लगाते हैं, देखिए कैसे आप लगाएंगे। यहाँ पे देखिए आप मानेंगे, माना। अब मान क्यों रहे हैं कि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो चीज़ पूछता है उसे मानते हैं। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, तो यहाँ पे मान लेंगे बहुमंजिली भवन, बहुमंजिली, ठीक है, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, की ऊंचाई, ठीक है। अब बहुमंजिली भवन क्या है आपका, बी डी पूरा है ना, तो बी डी बराबर क्या होगा, एच प्लस आठ माने है ना, तो एच प्लस आठ हो जाएगा। ये बहुमंजिली भवन की ऊंचाई हो गया। इसके अलावा दो भवनों के बीच, यानी इसके दो भवनों के बीच की दूरी, तो यहाँ पे लिखेंगे दो भवनों के बीच की दूरी, दो भवनों के बीच की दूरी, बीच की दूरी, तो क्या है दो भवनों के बीच की दूरी ए बी है, ए बी बराबर कितना मान लेंगे, यक्स मीटर मान लेंगे, ठीक है। इतना मानने के बाद देखिए आप मान लिए, अब देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये जब देखेंगे तो इस चीज में देखेंगे तो दो त्रिभुज बना होगा, एक ई सी डी बन रहा है, एक बना ए बी डी बना, दो त्रिभुज बन रहा है ना। तो क्या करते हैं, दोनों त्रिभुज को आप अलग अलग लेके हल करेंगे। पहले इस त्रिभुज के लेके चलते थे, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ई सी डी में, ई सी डी में। जब इस त्रिभुज में चलेंगे, देखिए इसमें क्या है, आपको ये पता है, लंब पता है, आधार पता है, तो कौन सा फार्मूला लगता है, टेन ना, तो यहाँ पर लगाएंगे टेन ई है ना, यहाँ पे तो ई लेंगे, टेन ई बराबर लंब अपान आधार लिखेंगे। क्या लिखेंगे, लंब अपान आधार, ठीक है। लंब देखिए क्या है आपका, सी डी है, तो यहाँ पे सी डी लिखिएगा। आधार क्या है, ई सी है, तो ई सी लिख लीजिएगा, ठीक है, ई सी है, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, टेन, चलिए यहाँ पे लिखते हैं टेन ई का मान कितना है, तीस है, तो यहाँ पे तीस लीजिए, ठीक है। लंब का मान कितना है, स्मॉल एच, आधार कितना है, आधार देखिए ई सी का मान यक्स है तो यक्स रख लीजिए। टेन तीस अंश का मान क्या होता है, एक बटा के करड़ी में तीन होता है, यहाँ पे स्मॉल एच बटा के यक्स, तिरिया गुणा कर लीजिए, ठीक है। यक्स का एक में गुणा करेंगे यक्स हो जाएगा, एच का करेंगे तो एच करड़ी में तीन हो जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है कि इस प्रकार से लिखेंगे, ये घेर लेंगे और इसको लिखेंगे समीकरण नंबर एक, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए, अब इस त्रिभुज में चले गए, यानी ए बी डी में, देखिए यहाँ लिखेंगे त्रिभुज ए बी डी में, ठीक। जब ए बी डी में चलेंगे तो जैसे देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ भी आपका ये पूरा लंब पता है, आधार पता है, यहाँ लिखेंगे टेन ए बराबर लंब अपान आधार, यहाँ पे लंब क्या है आपका, बी डी है और आधार क्या है, ए बी है। टेन ए का मान कितना है, पैंतालीस अंश, पैंतालीस अंश रखिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे बी डी का मान कितना है, एच प्लस आठ है, तो एच प्लस आठ रख लीजिएगा। ए बी का मान क्या है, यक्स है, तो यक्स कर लीजिए, ठीक है। टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, एच प्लस आठ बटा के यक्स, यक्स का गुणा कीजिए तिर्यक, तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, एच प्लस आठ हो जाएगा, ठीक है। और इसको क्या करेंगे, समीकरण नंबर दो मान लेंगे, क्या मानेंगे, समीकरण नंबर दो, ठीक है। इतना मानने के बाद देखिए आपको क्या करना है अगला स्टेप में। अब समीकरण नंबर दो में देखिए, समीकरण दो में यक्स बराबर कितना रखेंगे, एच करड़ी में तीन रख लीजिए, एच करड़ी में तीन रखने पर, ठीक है। चलिए ये रख लीजिए। अब समीकरण नंबर दो पहले लिख लीजिए। समीकरण नंबर दो क्या है, यक्स बराबर एच प्लस आठ, ये समीकरण नंबर आपका क्या है, दो वाला है ना। अब यहाँ पे मान रखिए, यक्स की जगह कितना रखना है, एच करड़ी में तीन रखना है। यहाँ पे क्या है, एच प्लस आठ है, एच को पक्षांतर करेंगे तो एच करड़ी में तीन, ये इधर आएगा तो माइनस एच हो जाएगा, यहाँ पे आठ हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों में देखिए एच कॉमन है तो यहाँ से एच कॉमन ले लीजिए, यहाँ एच कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, करड़ी में तीन, यहाँ पे माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। अब अगला स्टेप में देखिएगा क्या करना है, एच बराबर आठ, ये गुणा में पक्षांतर करेंगे, करड़ी में तीन माइनस एक हो जाएगा। अब यहाँ से परिमेयकरण कर लेंगे, क्या करेंगे, परिमेयकरण करेंगे। यहाँ से एच होगा आठ, ठीक है, करड़ी में तीन माइनस एक, ठीक है, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे क्या होगा आपका एच, देखिए आठ करड़ी में तीन, ठीक है, माइनस वन है ना, परिमेयकरण करेंगे तो क्या गुणा ऊपर भी इसी का करेंगे, करड़ी में तीन प्लस वन कीजिएगा और नीचे भी क्या करें, करड़ी में तीन प्लस वन कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए परिमेयकरण कैसे करते हैं, स्टेप बाय स्टेप देखते चले जाइएगा। देखिए आठ करड़ी में तीन प्लस वन अपान, देखिए ये फार्मूला होता है, करड़ी में तीन माइनस वन, करड़ी में तीन प्लस वन, यानी कि एक क्वेश्चन ए माइनस बी, एक क्वेश्चन ए प्लस बी होता है, तो A square minus B square का फार्मूला होता है, यानी करड़ी तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे आठ कोष्ट में करड़ी में तीन प्लस वन अपान करड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तीन, एक का स्क्वायर करेंगे तो एक हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा आपका, आठ कोष्ट में करड़ी में तीन प्लस वन, तीन में से गया दो, अब कटा दो एक दो, दो चौको आठ, कुल मिला के आपका क्या होगा यहाँ पे ध्यान दीजिए, एच बराबर चार के कड़ी तीन में गुणा करेंगे तो क्या होगा, चार कड़ी में तीन होगा प्लस चार के एक में गुणा करेंगे तो चार हो जाएगा। तो इस तरह एच का मान कितना आया आपका, एच का मान आया आपका चार कड़ी में तीन प्लस चार। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, इस एच का मान क्या करेंगे, समीकरण एक में रख लेंगे। कहाँ पे रखेंगे, समीकरण नंबर एक में रखेंगे। तो देखिए आपका समीकरण नंबर एक है कहाँ पे, देखिए ये समीकरण नंबर एक है ना, तो यहीं पे रखेंगे। तो चलिए इसको रख लेते हैं। तो देखिए रखे, चलिए यहाँ पर रखते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में एच बराबर चार करड़ी में तीन प्लस चार रखने पर। चलिए रख लेते हैं। देखिए समीकरण नंबर एक क्या है, एच बराबर यक्स बराबर एच करड़ी में तीन। यह समीकरण नंबर आपका क्या था, एक था ना, रख लीजिए। यहाँ यक्स का यक्स रहने दीजिए, यक्स का मान तो ज्ञात करना है। एच की जगह कितना रखना है, चार करड़ी में तीन प्लस चार और गुणे कड़ी तीन यहाँ पे है। यक्स बराबर क्या हो जाएगा, गुणा कर लीजिए। देखिए कड़ी तीन का इसमें गुणा करेंगे, चार कड़ी तीन में, तो चार कड़ी तीन में कड़ी तीन का करेंगे तो तीन से होगा तीन चार, मतलब चार कड़ी तीन में कड़ी तीन का गुणा करेंगे। देखिए यहाँ करके बता दीजिए, देखिए चार कड़ी तीन में कड़ी तीन का गुणा करेंगे तो चार गुणे कड़ी तीन, कड़ी तीन का करेंगे तीन, तो तीन चौको बारह, कितना होगा यहाँ पे बारह प्लस, और चार कड़ी तीन का करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार कड़ी में तीन। अब यक्स बराबर क्या होगा, इन दोनों में देखिए कॉमन कितना है, चार कॉमन, तो चार कॉमन ले लीजिए। यहाँ से कितना होगा तीन और प्लस कितना हो जाएगा कड़ी में तीन, तो यक्स का मान ये हुआ। ठीक है। अब देखिए आप आंसर कैसे लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए आप आंसर कैसे लिखना रहेगा, तो लिखेंगे जो माने वही आंसर होता है। देखिए यहाँ पे क्या माने आप, ध्यान दीजिएगा, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई बी डी बराबर एच प्लस आठ माने है ना, यहाँ पे देखिए लिखिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, देखिए यहाँ पे, ठीक है। चलिए यहाँ पे आंसर लिख लेते हैं। देखिए आंसर लिख के बताते हैं आपको कैसे लिखना है। बहुमंजिली भवन की ऊंचाई, यहाँ पे आंसर में आपका होगा बहुमंजिली मंजली भवन की ऊंचाई क्या माने थे, बी डी बराबर एच प्लस आठ माने हैं, इतना माने है ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, एच का मान रख लेंगे। एच का मान कितना है, चार कड़ी में तीन प्लस चार है ना, तो यहाँ पे एच की जगह चार कड़ी में तीन प्लस चार और प्लस यहाँ पे आठ है तो आठ कर लीजिए। यहाँ पे चार कड़ी में तीन प्लस आठ चार कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यहाँ से चार कॉमन लीजिए, जब चार कॉमन लेंगे तो कड़ी में तीन प्लस तीन हो जाएगा, ये मीटर में हो जाएगा, ठीक है। यानी कितना आंसर आया है इसका, बी डी का मान आया, बहुमंजिली भवन की ऊंचाई कितना हुआ, चार कोष्ठ में कड़ी में तीन प्लस तीन मीटर, ये आंसर हुआ। इसके अलावा देखिए आप क्या माने, दूसरा आंसर क्या माने आप, ये तो आपका ये आंसर होगा, ठीक है, ये आंसर हुआ। अब माने दो भवनों के बीच की दूरी, तो देखिए यहाँ पे देखिए आप दो भवनों के बीच की दूरी क्या माने हैं, यक्स माने हैं ना, यानी ए बी बराबर यक्स, यहाँ पे लिखिए आंसर दो भवनों के बीच की दूरी क्या लिखेंगे, दो भवनों के बीच की दूरी, दो भवनों के बीच की दूरी क्या मान है, ए बी मान है, और ए बी बराबर कितना मान है आप हैं, यक्स ना। देखिए यक्स का मान कितना आया है आपका, यक्स का मान आया है चार कोष्ट में तीन प्लस कड़ी में तीन मीटर। ठीक है, तो दोनों मान को ध्यान से देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए चार कोष्ट में कड़ी में तीन प्लस तीन है, ये चार कोष्ट में तीन प्लस कड़ी में तीन, तो दोनों के क्या है, बराबर आ रहा है ना। यानी कि दो भवनों के बीच की दूरी जो है, बहुमंजिली भवन के बीच की दो बहुमंजिली जो भवन है उसकी ऊंचाई के दोनों क्या है आपस में बराबर है। देखिए दोनों का आंसर बराबर आया, तो आंसर क्या हो जाएगा, इस प्रकार से आपको इस प्रश्न को लगाना था। फ्रेंड्स आप इस प्रश्न को जितनी बार हो सके उतनी बार इस प्रश्न को रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। यह यूपी बोर्ड के द्वारा स्वयं क्या किया गया है, वायरल किया गया है। यही प्रश्न जो होता है बोर्ड के एग्जाम में आपके सेम टू सेम यही प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए इसी प्रकार से जितने भी वायरल प्रश्न है आप बोर्ड के एग्जाम के में कराया गया है वो वही सब प्रश्न आपको बार बार हल करा रहे हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें।